पश्याताप का आवसर भी है उन्होंने कहा कि संसत में शरारत पूर्णा हरकत करने वालों को अपने एक शेत्र में ये पता करना चाहिए कि उनको कितने लोग जानते हैं पियम ने आगे कहा कि पिछले सत्र में संसत ने गरिमा पूर्णा पैसला लेते हुए नारी शक्ति वंदन अधिनियम पास किया था कि साथियों कि इस नए संसत भवन में कि जो पहला सत्र हुआ था कि उसके आखिर में कि इस संसत ने एक बहुती गरिमा पूर्ण कि फैसला लिया था और वो फैसला था कि नारी शक्ति वंदन अधिनियम और उसके बाद 26 जन्वरी को भी हमने देखा कि इस प्रकार से देश ने करतव्य पत पर नारी शक्ति के सामर्थ को नारी शक्ति के सावर्य को नारी शक्ति के संहितल्पकी शक्ति को अनुभाव दिया और आज बजेट सत्र का आरंब हो रहा है तब राश्पति द्रवपदी मुर्वुजी का बारदर्शन और कल निर्मिना सितारमन जी के द्वारा इंट्रिम बजेट एक प्रकार से यह नारी शक्ति के साक्षात्कार का परवा है साथियों मैं आशा करता हूं कि गत दस वर्ष में जिसको जो रास्ता सुजा उस प्रकार से संसद में कि सबने अपना अपना कार्य किया लेकिन मैं इतना जरूर कहूंगा कि जिनको आदतन हुर्दन करने का स्वभाव बन गया है जो आदतन लोगतांत्रिक मुल्यों का चीर हरान करते हैं ऐसे सभी मानिय सांसद आज जब आखरी सत्र में मिल रहे हैं तब जरूर आत्मने रिक्षण करेंगे कि दस साल में उन्होंने क्यों किया अपने संसदी ख्षेत्र में भी सो लोगों को पूछ ले किसी को याद नहीं होगा किसी को नगम भी पता नहीं होगा जिन्होंने इतना हुरदंग होला किया होगा लेकिन विरोद का स्वर्थ तीखा क्यों नहों आलोचना तीखी से तीखी क्यों नहों लेकिन जिसने सदन में उत्तम विचारों से सदन को राभानमित किया होगा उनको बहुत बड़ा वर्ग आज भी याद करता होगा आने वाले दिनावे भी जब सदन की चर्चाएं कोई देखेगा तो उनका एक एक शब्द इतिहास की तवारिश बंद करके उजागर होगा और इसलिए जिन्हों ने भले विरोत्ता किया होगा लेकिन बुद्धी प्रतिभाह का दर्शन कराया होगा देश के सामान ने मानवी के हीतों का कंसंद दिखाया होगा कि हमारे खुलाब टीके सिर्थी की प्रतिग्या की होगी उसके बावजुद भी बावश्य मानता हूं कि देश का एक बहुत बड़ा वर्ग लोकतंत्र पेमी सबीड़ों कि इस व्यावार की सराना करते होंगे लेकिन जिन्होंने सिर्फ और सिर्फ नकारात्मक्ता हुर्दयंग शरावश्य प्रूने वहवार यह जो किया होगा उनको शायदी को याद करे लेकिन अब यह बजेट 17 आउसर है पस्चाताप का भी आउसर है कुछ अच्छे फुट्पिन छोड़ने का भी आउसर है तो मैंसी सभी मान्य सावसदों से आगर करूंगा कि आप इस आउसर को जाने मत दीजिए उत्तम से उत्तम परफॉर्म कीजिए देश हीत में उत्तम से उत्तम अपने विचारों का लाप सदन को दें और देश को भी उत्साव और मंग से भर दें मुझे भी स्वास है आप तो जानते ही हैं कि जब चुनाव का समय निकट होता है तब आम तोर पर पूर्ण बजट नहीं रखा जाता है हम भी उसी परंपरा का निर्भा करते हुए पूर्ण बजट नई सरकार बनने के बाद आपको समक्स लेकर के आएंगे इस बार एक दिशान निर्वेशक बाते लेकर के देश की वित्न मंत्री निर्भानाजी हम सब के सामें कल अपना बजट पेश करने वाली है साथियों मुझे विश्वास है कि देश निक्त प्रजटी की नई ने उचाईयों को पार करता हुआ आगे बढ़ रहा है झाल झाल झाल